हेलो दोस्तों, मैं हूं Sanjay Rajoura और हम NewsClick में आपके लिए एक नया शो लेके आए हैं जिसका नाम है Bharat Ek Mauj, क्योंकि मौजों की कोई कमी नहीं है इस देश में। और हर एपिसोड में हम कोशिश करेंगे कोई एक मौज उठा के और थोड़ा सा उसके बारे में तफरीबाजी करें। आज की मौज है electoral bonds. पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं electoral bonds के बारे में। सबसे पहले तो यह है कि अब पॉलिटिकल फंडिंग में कोई कैप नहीं है। मैं लिख के लेके आया हूं आप, आप, आप लोगों के लिए कि कोई कैप नहीं, आप कितना भी डोनेट कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है कि ग्लोबल फंडिंग हो सकती है, कहीं से भी पैसा आ सकता है। तीसरा है कि कोई transparency नहीं है। हालांकि हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर उन्होंने बोला था transparency के लिए इन्होंने ये किया है।
Electoral trusts which will ensure clean money and only part transparency.
चौथा है कि ब्लैक money से ब्लैक money को कैसे बढ़ावा मिलता है, इससे ये भी मैं आपको बताऊंगा। और पांचवा, हैरेसमेंट ऑफ डोनर्स। अब देखो, जहां पे सरकारें हमारी हमको बोल रही हैं कि आप जीएसटी भरें, ये करें, वो करें, ये टैक्स भरें, वरना आपके ऊपर छापे पड़ जाएंगे, नोट भी बंद हो गए, और अब तो ये भी डर लग रहा है कि हमारे बैंक में जो हमारे पैसे हैं वो भी कभी भी कहीं और डाइवर्ट हो सकते हैं। At the same time political parties अपने लिए कितना शानदार मुगल गार्डन खोल दिया इन्होंने। वो आजकल तो मुगल गार्डन बोलना भी थोड़ा अनकंफर्टेबल लगता है। इन्होंने मुगल गार्डन खोल दिया कि हमें कोई कितनी भी फंडिंग दे सकता है, इसके ऊपर कोई कैप ही नहीं है। आप सोचें, अगर आप ये आप खुद करने लग जाएं तो सरकार आपके पीछे इनकम टैक्स छोड़ देगी। फिर इतना बड़ा जो स्कैंडल हिंदुस्तान में पिछले कुछ सालों से चल रहा था या ये सरकार ने चलाया कि जो भी फॉरेन फंडेड एनजीओज हैं वो कुछ भी काम कर रही हो हिंदुस्तान के अंदर, चाहे लिटरेसी प्रोग्राम चला रही हो या फीमेल कॉन्ट्रासेप्टिव प्रोग्राम चला रही हो, because they are foreign funded उनको एंटी नेशनल बोल देते हैं। वो एनजीओज जो फॉरेन फंडेड हैं वो अगर लिटरेसी प्रोग्राम चलाएं तो एंटी नेशनल है, लेकिन वही एनजीओज अगर पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दे रही हैं, that is legal.
सभी राजनीतिक दल होलियर देन दाउ इससे अलग हट करके, मिल बैठ करके पारदर्शिता को प्राथमिकता देते हुए भ्रष्टाचार और काले धन से राजनीतिक दलों को मुक्त कराने की दिशा में सही कदम उठाएं।
पहले एक रूल हुआ करता था कि कोई भी कंपनी प्रॉफिटेबल होनी चाहिए और अपने जितनी भी उसकी कैपिटल है उसका साढ़े सात परसेंट वो डोनेट कर सकती है। अब यह है कि आप घाटे वाली कंपनी चला रहे हैं और आप हंड्रेड परसेंट ही पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर सकते हैं। ये मैं इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करूंगा, लेकिन सिर्फ इतनी सी बात आप सोचें, कि पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने लिए कितना, पॉलिटिकल पार्टी बोलना चाहिए, पार्टीज तो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि जिसने किया है वो पार्टी अभी रूलिंग में है, पावर में है, उसने अपने लिए कितना आसान बना दिया है कि आप उसको कितना भी डोनेट कर दो, कितनी भी घाटे की कंपनी आपकी हो, आप उसको डोनेट करते रहो। मतलब कुआं है जिसमें आप डालते रहो, कोई रोक टोक, चेक्स एंड बैलेंसेस कुछ नहीं है, कुछ भी लेना देना नहीं है। मतलब अगर जय शाह साहब जिनकी कंपनी घाटे में चल रही है वो अभी भी 80 करोड़ रुपए डोनेट कर सकते हैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को। ये मुझे तो हंसी आती है इन बातों पे लेके। और सबसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा गंभीर बात यह है कि रूलिंग पार्टी को पता है कि कौन डोनेट कर रहा है ऑपोजिशन को। Only the ruling party knows. Electoral bonds का शगुफा यही है कि only the ruling party knows कि कौन ऑपोजिशन को डोनेट कर रहा है। इसका मतलब रूलिंग पार्टी के पास वो एक, जिसको बोलते हैं ना, एक छुपा हुआ हथियार है जिससे जाके वो ऑपोजिशन के डोनर्स को डरा धमका सकता है और बोल सकता है खबरदार इसको पैसे दे दो। दूसरी मौज की बात वो ये है कि आज पूरे देश में डिबेट ये हो रही है आफ्टर गुजरात elections कि क्या rahul gandhi के कैरेक्टर से पप्पू वर्ड हट गया।
एक कुल्हाड़ी इस साइड से डिमोनेटाइजेशन नोटबंदी की मारी, दूसरी कुल्हाड़ी इस साइड से मार दी जीएसटी की। GST, GST, Gabbar Singh tax.
मैं सोचता हूं कि rahul gandhi is like karan johar, because with every film karan johar promises this is my most mature film, and we believe him and we go and watch that film and it turns out to be the same dud. Rahul gandhi, karan johar are Indian men. They threaten that they will mature or they have matured, but Indian men, they never mature.
जहां भी मैं गया, खाखरा खिलाया, मूंगफली, मिर्ची का अचार, ढोकला, सब कुछ टेस्ट करा दिए।
Let's wait. karan johar की अगली फिल्म का इंतजार करें और rahul gandhi के अगले एक्शन का इंतजार करें। तीसरी मौज जो भारत की है, स्टेट इंस्टीट्यूशंस। हम सोचते हैं कि ये काम की चीज़ों पे यूज़ होंगे, अगर कहीं पे लिंचिंग होगी तो पुलिस आएगी और वहाँ पे कुछ इंसाफ करेगी और कोर्ट्स इंसाफ करेंगे। लेकिन हमारी स्टेट इंस्टीट्यूशंस पता है किस चीज़ में बिजी हैं? पिछले दिनों एक खबर थी जो मैंने पढ़ी, आपने भी पढ़ी होगी, कि एक बस के अंदर झगड़ा हो गया। क्यों? क्योंकि एक सवारी, एक बंदा जो बैठा हुआ था, उसकी जुराबों में से ना बदबू आ रही थी।
लोगों ने उसको बोला, वो बदबू इतनी आ रही थी कि पूरी बस परेशान हो गई। लोगों ने उसको बोला कि यार तू ये जुराबें फेंक दे, लेकिन वो भी एक खुद मुख्तार देशभक्त लड़का था। उसने बोला कुछ भी हो जाएगा, जुराबें नहीं फेंकूंगा मैं। उसने जुराबें फेंकी नहीं, बस में उसे बदबू गई नहीं, पब्लिक में आपस में लड़ाई हो गई। लड़ाई इतनी बढ़ गई कि बस को पुलिस थाने जाना पड़ा। पुलिस ने एक्शन लिया, उस बंदे को अरेस्ट किया, वो पब्लिक न्यूसेंस और व्हाटएवर। और मैं सोच रहा था कमाल का मुल्क है, यही तो मौज है इस मुल्क की कि जब लिंचिंग हो जाती है तब पुलिस नहीं होती है, कहते आपस का मामला सुलझा लो, लेकिन जुराबों में से बदबू आती है, पुलिस पब्लिक न्यूसेंस के लिए अरेस्ट कर लेती है। तो यही है Bharat Ek Mauj, जहां पे जुराबों की बदबू की वजह से पुलिस आ जाती है, लेकिन लिंचिंग पे पुलिस नहीं आती है। और ऐसी बहुत सारी मौजों की भरमार है हमारे पास, और हर बार हम कोशिश करेंगे कि ऐसी दो चार मौजें आपके पास हर एपिसोड में लेके आए। Wish you a very happy new year. 2018 आपका इतना ही अच्छा जाए और उम्मीद करते हैं कि और लिंचिंग थोड़ी कम हो जाएगी और पुलिस जुराब छोड़ के और असली मुद्दों पे जाएगी, और इसी तरह से मौज लेते रहें, हम आपके पास आते रहेंगे।